नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel update your GS में। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है Indian History यानी भारतीय इतिहास। दोस्तों, आज के इस टॉपिक में हम लगभग 30 प्रश्न लेके आए हैं जो अलग-अलग एग्जाम में पूछे गए हैं। तो तीसों प्रश्न आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। भारतीय इतिहास का पहला प्रश्न है, भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन ए है गुफाओं के शैलचित्र के लिए, ऑप्शन बी है खनिज के लिए, ऑप्शन सी है बौद्ध प्रतिमाएं के लिए और ऑप्शन डी है सोन नदी का उपागम स्थल के लिए। और दोस्तों यहाँ पर लिखा है, यह प्रश्न पूछा गया है M P P S C special pre में 2004 में, ठीक है। तो यह प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे अगले एग्जाम के लिए। तो इस तरह से हमारे पहले प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, भीम भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? तो गुफाओं के शैलचित्र के लिए, ठीक है दोस्तों। अब हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर दो है, विशाल स्नानागार यानी ग्रेट बाथ कहाँ मिला था? विशाल स्नानागार यानी ग्रेट बाथ कहाँ मिला था? ऑप्शन ए हड़प्पा में, ऑप्शन बी लोथल में, ऑप्शन सी चन्हुदड़ो में, ऑप्शन डी मोहनजोदाड़ो में, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी मोहनजोदाड़ो में या मोहनजोदड़ो में, ठीक है। तो दोस्तों सेशन अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। दोस्तों अब हम नेक्स्ट प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारा तीन नंबर। प्रश्न नंबर तीन है, सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया है? सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया है? मनुस्मृति से, भगवत गीता से, ऋग्वेद से कि मुंड मुंड मुंडक उपनिषद से? और यह दोस्तों आप देख सकते हैं कि यूपीपीएससी प्री उन्नीस सौ इक्यानवे, एमपीपीएससी प्री उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ चौरानवे और आईएएस प्री तक में भी पूछा गया है 2014 में यह प्रश्न। तो इस तरह से यह प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है हमारे अगले एग्जाम के लिए। और अगला एग्जाम होने वाला है यूपी ट्रिपल एस सी का, लेखपाल का होने वाला है और यूपीएसआई का भी होने वाला है, ठीक है। तो इस तरह से यह प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। सत्यमेव जयते शब्द कहाँ से लिया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी मुंडक उपनिषद से, ठीक है दोस्तों। अब हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, ऋग्वेद में कई परिच्छेदों में प्रयुक्त अघन्य शब्द संदर्भित है। कौन सा शब्द दोस्तों? अघन्य। अघन्य शब्द संदर्भित है। ऑप्शन ए पुजारी के लिए, ऑप्शन बी स्त्री के लिए, ऑप्शन सी गाय के लिए, ऑप्शन डी ब्राह्मण के लिए। और यह प्रश्न 2017 में यूपीपीएससी प्री में आया हुआ था।
दोस्तों जो 30 प्रश्न हैं वह काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है और किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। दो दो बार, तीन तीन बार, चार चार बार, एक बार, दो बार ऐसे ही प्रश्न पूछे गए हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार का जो राइट आंसर है आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, गाय के लिए। ऋग्वेद में कई परिच्छेदों में प्रयुक्त अघन्य शब्द गाय के लिए संदर्भित है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। हमारा अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर पाँच, छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत्स्य जनपद स्थित था। क्या पूछा गया है दोस्तों? छठी शताब्दी का ईसा पूर्व का, छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत्स्य जनपद स्थित था। कहाँ जनपद स्थित था? पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, राजस्थान में, बुंदेलखंड में, रुहेलखंड में। और दोस्तों यह प्रश्न पूछा गया है यूपीपीएससी प्री 2017 में। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी, राजस्थान में। छठी शताब्दी ईसा पूर्व का मत्स्य जनपद राजस्थान में था। अगला प्रश्न है दोस्तों, बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश कहाँ दिया था? वैशाली में, राजगृह में, सारनाथ में, पावापुरी में। प्रश्न पूछा गया है दोस्तों छप्पनवें और उनसठवें बीपीएससी बीपीएससी प्री 2015 में। ठीक है, तो दोस्तों आपको बता दें बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था। ठीक है, सारनाथ में, सारनाथ दोस्तों बनारस में है। ठीक है, और दोस्तों बौद्ध धर्म से संबंधित लगभग सभी प्रश्न हम बनाए हुए हैं और एक वीडियो बनाए हुए हैं सभी प्रश्नों से संबंधित, बौद्ध धर्म से सभी प्रश्नों से संबंधित एक वीडियो बनाए हुए हैं, लगभग पंद्रह बीस मिनट का है। उसमें आपको बौद्ध धर्म से सभी प्रश्न मिल जाएंगे। ठीक है, तो उस वीडियो की लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे और लास्ट इंड इंड में भी देखेंगे तो इंड में भी रहेगा और आई बटन पे भी दे देंगे, ऊपर आई बटन रहता है, आई बटन पे भी दे देंगे। ठीक है, तो उससे आप ज़रूर देख लीजिएगा, उससे आपका बौद्ध धर्म से संबंधित सभी प्रश्न सॉल्व हो जाएंगे। मतलब बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था, किसके परिवार में हुआ था, कब घर छोड़ा, कब ज्ञान प्राप्त किया, कब प्रवचन दिया, कब उन्हें निर्वाण की प्राप्ति हुई, कब मृत्यु की प्राप्ति हुई, कहाँ सबसे ज़्यादा प्रवचन दिया। ठीक है, तो ऐसे प्रश्न आपको पूरे मिल जाएंगे। अब हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर सात है, कलिंग युद्ध का विवरण हमें ज्ञात होता है। कलिंग युद्ध का विवरण हमें ज्ञात होता है। ऑप्शन ए तेरहवें शिला लेख द्वारा, ऑप्शन बी रुम्मिनदेई स्तंभ लेख द्वारा, ऑप्शन सी ह्वेनसांग के वितरण द्वारा, ऑप्शन डी प्रथम लघु शिलालेख द्वारा। और यह प्रश्न पूछा गया है यूपीपीएससी प्री 2016 में। दोस्तों इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर सात का, वह होगा ऑप्शन ए तेरहवें शिलालेख द्वारा। यह प्रश्न का बहुत एग्जाम में पूछा गया है दोस्तों। कलिंग युद्ध का विवरण हमें ज्ञात होता है तो क्या ज्ञात होता है? तेरहवें शिलालेख द्वारा। अब हम अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर आठ, त्रिपिटक ग्रंथ किस धर्म से संबंधित है? त्रिपिटक ग्रंथ किस धर्म से संबंधित है? वैदिक धर्म से, बौद्ध धर्म से, जैन धर्म से, शैव धर्म से। ठीक है, तो दोस्तों यह परीक्षा में यूपी यूपीपी यूपीपी में भी पूछा गया है, यूपी ट्रिपल एस सी में, यूपी ट्रिपल एस सी में भी पूछा गया है, मतलब कई एग्जामों में पूछा गया है यह प्रश्न, इसलिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। त्रिपिटक ग्रंथ किस धर्म से संबंधित है दोस्तों? तो यह यह त्रिपिटक ग्रंथ दोस्तों बौद्ध धर्म से संबंधित है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? नालंदा विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, कुमारगुप्त, धर्मपाल, पुष्यगुप्त। ठीक है दोस्तों, और आप देख सकते हैं कि यह प्रश्न कहाँ कहाँ पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, कुमार गुप्त ने नालंदा विश्वविद्यालय का स्थापना की थी। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस है, बौद्ध ग्रंथ मिलिंद पिन्हो मिलिंद पन्हो किस हिंद यवन शासक द्वारा शासक पर प्रकाश डालता है? बौद्ध ग्रंथ मिलिंद पन्हो किस हिंद यवन शासक पर प्रभा प्रकाश डालता है? डा, Diodorus second, Demetrius, Menander, Strato first. तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, मिनेंडर। बौद्ध ग्रंथ मिलिंद पन्हो मिनेंडर हिंद यवन शासक पर प्रकाश डालता है। दोस्तों यह प्रश्न कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। एलोरा में कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया? Rajendra first, Mahendra Varman, Krishna first, Govind first. ठीक है दोस्तों, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का दोस्तों option C, Krishna first. Ellora में कैलाश मंदिर का निर्माण कृष्ण फर्स्ट ने करवाया था। दोस्तों अगर सेशन अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। ग्यारह सौ चौरानवे के चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गोरी ने किसे हराया था? कुमारपाल, जयचंद, गोविंदराज, भीम द्वितीय। एमपीपीएससी प्री 2017 में यह प्रश्न पूछा गया है। तो दोस्तों ग्यारह सौ चौरानवे के चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गोरी ने जयचंद को हराया था। किसको हराया था दोस्तों? जयचंद को हराया था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर है तेरह, लोधी वंश का संस्थापक कौन था? इब्राहिम लोधी, दौलत खान लोधी, बहलोल लोधी, सिकंदर लोधी। तो दोस्तों लोधी वंश का संस्थापक बहलोल लोधी को माना जाता है। Right answer option C. Question number चौदह है दोस्तों, कौन सूफी संत महबूब ए इलाही कहलाता है, कहलाता था? कौन सूफी संत महबूब ए इलाही कहलाता था? ख्वाजा मोइनुद मोइनुद्दीन चिश्ती, बाबा फरीद, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी, शेख निजामुद्दीन औलिया। दोस्तों यह प्रश्न पूछा गया है यूपीपीएससी प्री 2014 में। तो दोस्तों इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चौदह का ऑप्शन डी, शेख निजामुद्दीन औलिया। कौन सूफी संत महबूब ए इलाही कहलाया था? शेख निजामुद्दीन औलिया। अब हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं दोस्तों, छोटा दिख रहा है। अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह है दोस्तों, तुझके ए बाबरी किस भाषा में लिखा गया था? फारसी में, अरबी में, तुर्की में, उर्दू में। और दोस्तों यह सिर्फ छप्पन और उनहत्तर बीपीएससी प्री 2015 में ही नहीं, लगभग नब्बे परसेंट एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। ठीक है, तो इस तरह से यह प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। लोग लड़के तुझके बाबरी किस भाषा में लिखी गई इस प्रश्न का आंसर दे देते हैं, फारसी दे देते हैं, उर्दू दे देते हैं, अरबी देते हैं, और लोग सही आंसर देते हैं तुर्की भी दे देते हैं, पर दस ही परसेंट, क्योंकि यह कंफ्यूज हो जाता है, कंफ्यूज में हो जाते हैं कि यह किस भाषा में है, फारसी में है कि अरबी में है। तो यह राइट आंसर इसका हो जाएगा तुर्की भाषा में है। तुझके बाबरी किस भाषा में लिखा गया था? तो तुर्की भाषा में लिखा गया था। ठीक है दोस्तों, अब क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से कौन अठारहवीं शताब्दी में अवध राज्य का संस्थापक था? निम्नलिखित में से कौन अठारहवीं शताब्दी में अवध राज्य का संस्थापक था? संस्थापक था मुर्शिद कुली खां, सआदत खान, अलीवर्दी खान, सरफराज खां। एनडीए सेकंड 2017 में यह प्रश्न पूछा गया है दोस्तों। दोस्तों इस क्वेश्चन नंबर 16 का जो राइट आंसर होगा, क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सआदत खान। ठीक है, सआदत खान। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर है हमारा दोस्तों सत्रह, सिख संघ के बारह राज्यों को क्या कहा जाता था? सिख संघ के बारह राज्यों को क्या कहा जाता था? मिसल, गुरमत, सरदारी, राखी। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा मिसल। सिख संघ के बारह राज्यों को क्या कहा जाता था? तो मिसल कहा जाता था। ठीक है, सी डी एस फर्स्ट दो हज़ार सोलह में यह प्रश्न पूछा गया है प्री में। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर अठारह, प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? यह काफ़ी चर्चित प्रश्न है और लगभग कई एग्जामों में पूछा भी गया है। यहाँ से फिर दिया गया है S S C C G L tier first में और 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है, प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो सिराजुद्दौला था कि मीर जाफर था कि मीर कासिम था कि इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा, प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला था। ठीक है, सभी जानते हैं और काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है। अगला प्रश्न है दोस्तों क्वेश्चन नंबर हमारा उन्नीस, प्रश्न नंबर उन्नीस है, बक्सर की लड़ाई के समय बंगाल का नवाब कौन था? अभी हमने प्रश्न देखा है प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था। अब अगला प्रश्न है बक्सर की लड़ाई के समय बंगाल का नवाब कौन था? सिराजुद्दौला, मीर जाफर, मीर कासिम, नजमुद्दीन, नजमुद्दौला, नजमुद्दौला। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मीर जाफर था। ठीक है दोस्तों, बक्सर की लड़ाई के समय बंगाल का नवाब कौन था? तो मीर जाफर था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, किसके प्रशासन काल में स्थायी बंदोबस्त प्रारंभ किया गया था? किसके प्रशासन काल में स्थायी बंदोबस्त, यहाँ प्रश्न लिखा है स्थायी बंदोबस्त प्रारंभ किया गया था। Warren Hastings, Lord Cornwallis, Sir John Shore, Lord Wellesley. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों, इस क्वेश्चन नंबर बीस का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन होगा बी, लॉर्ड कॉर्नवालिस। ठीक है, स्थायी बंदोबस्त प्रारंभ लॉर्ड कॉर्नवालिस के प्रशासन काल में स्थायी बंदोबस्त प्रारंभ किया गया था। क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर ऑप्शन बी। अगले प्रश्न दोस्तों यह यहाँ प्रश्न देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर बीस कितने एग्जाम में पूछा गया है, आप देख सकते हैं, बताने की ज़रूरत नहीं है। हमारा अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर है इक्कीस, अठारह सौ सत्तावन के संग्राम को स्वतंत्र प्रथम स्वतंत्र प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का नाम किसने दिया? अठारह सौ सत्तावन के संग्राम को प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का नाम किसने दिया? V A Smith, P Roberts, V D Savarkar, उपयुक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर 21 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, वी डी सावरकर। और दोस्तों यह सिर्फ बीपीएससी प्री 2015 में ही नहीं, लगभग कई एग्जामों में प्रश्न पूछा गया, यूपी ट्रिपल एस सी में भी पूछा गया है, लोअर पीसीएस में भी पूछा गया है। ठीक है, तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर 21 का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, वी डी सावरकर ने अठारह सौ सत्तावन के संग्राम को प्रथम स्वतंत्रता, शब्द याद रखिएगा, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम नाम दिया। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, क्वेश्चन नंबर बाईस है, ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? सी आर दास, महात्मा गांधी, राजा राम मोहन राय, स्वामी दयानंद सरस्वती। तो दोस्तों हम सभी जानते हैं कि ब्रह्म समाज के संस्थापक राजा राम मोहन राय हैं और दोस्तों इसकी स्थापना 1828 में राजा राम मोहन राय ने की थी। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। आर्य समाज के संस्थापक कौन हैं? आर्य समाज के संस्थापक कौन है? एनी बेसेंट, राजा राम मोहन राय, दयानंद सरस्वती, विवेकानंद। तो दोस्तों हम इसको, इसका राइट आंसर हो जाएगा दयानंद सरस्वती। स्वामी दयानंद सरस्वती आर्य समाज के संस्थापक थे और ये 1875 में इसकी स्थापना हुई थी, स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी। और आपको बता दें दोस्तों, विवेकानंद ने विवेकानंद ने रामकृष्ण परमहंस हंस की स्थापना की थी। ठीक है, उन्नीस अठारह सौ सत्तानवे में की थी। और दोस्तों आपको बता दें ब्रह्म समाज के संस्थापक, यह प्रश्न काफ़ी एग्जामों में पूछा गया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं Uttarakhand PCS, MP PSC, Uttarakhand UDA, LDA pre दो हज़ार सात का एग्जाम में पूछा गया है। आर्य समाज भी पूछा गया है। अब हमारा अगला प्रश्न हो जाएगा प्रश्न नंबर चौबीस, निम्नलिखित में से कौन, प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में से कौन poverty and un British rule in India के लेखक हैं? R C Dutt, Henry Cotton, Mahatma Gandhi, Dadabhai Naoroji. तो इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी होगा, poverty and un British rule in India के लेखक दादा भाई नौरोजी जी हैं। अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर है पच्चीस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option B, W C Banerjee. और दोस्तों यह lower PCS, UP PCS, MP PCS कभी कई एग्जामों में यह प्रश्न पूछा गया है। और इसके इस संस्थापक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक एवं ह्यूम थे और इनके पहले अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे और इसकी स्थापना अठारह सौ पचासी में हुई थी। ठीक है दोस्तों, अठारह सौ पचासी में एवं ह्यूम के संस्थापक थे और इसके प्रथम अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी है। अब हम अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर है छब्बीस। छब्बीस नंबर प्रश्न है, बाल गंगाधर तिलक को किसने अशांति का जनक कहा? बाल गंगाधर तिलक को किसने अशांति का जनक कहा? Lord Curzon, Vincent Smith, Valentine Chirol, Henry Cotton. दोस्तों यह प्रश्न देख सकते हैं कितने एग्जाम में पूछा गया है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर जो 26 है इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option C, Valentine Chirol. Question number 26 का राइट आंसर वेलेंटाइन चिरोल।
दोस्तों अगर सेशन अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक शेयर करिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, इससे हमारे अगले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो सके। सत्ताईस नंबर क्वेश्चन है, मोतीलाल नेहरू और सी आर दास द्वारा तेरह सौ उन्नीस सौ तेईस में गठित पार्टी का नाम क्या था? Independence party, Ghadar party, Swaraj party, Indian National party. Motilal Nehru और सी आर दास द्वारा 1923 में गठित पार्टी का नाम क्या था? क्या नाम था दोस्तों? तो नाम था दोस्तों Swaraj party. Right answer option C. अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर है हमारा दोस्तों 28, ठीक है, और 28 नंबर प्रश्न है, चिटगांव शस्त्रागार पर किसके नेतृत्व में धावा बोला गया? चिटगांव शस्त्रागार पर किसके नेतृत्व में धावा बोला गया? भगत सिंह के, राजगुरु के, सुखदेव के, सूर्यसेन के। ये सबसे सीपीओ में पूछा जाने वाला प्रश्न है, प्रश्न है 2015 में पूछा गया था। चिटगांव शस्त्रागार पर किसके नेतृत्व में धावा बोला गया? तो बोला गया था दोस्तों सूर्यसेन के नेतृत्व में। सूर्यसेन के नेतृत्व में चिटगांव शस्त्रागार पर धावा बोला गया था। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। प्रश्न नंबर उनतीस है और काफ़ी बार प्रश्न पूछा गया है यह कई एग्जामों में। करो या मरो का नारा निम्नलिखित आंदोलनों में से किसके साथ संबंधित है? करो या मरो का नारा निम्नलिखित आंदोलनों में से किसके साथ संबंधित है? स्वदेशी आंदोलन, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन डी हो जाएगा, भारत छोड़ो आंदोलन। करो या मरो का नारा भारत छोड़ो आंदोलन से संबंधित है। ठीक, अब हम इस सेशन के लास्ट प्रश्न पे चलते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीस है, निम्नलिखित में किस वर्ष बंगाल के मिदनापुर जिले में जातीय सरकार की स्थापना हुई थी? उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ चालीस, उन्नीस सौ इकतालीस, बयालीस। पीसीएस प्री में पूछा जाने प्रश्न है, 2017 में पूछा गया था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, 1942 में बंगाल के मिदनापुर जिले में जातिया, मिदनापुर जिले में जातीय सरकार की स्थापना हुई थी 1942। राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 30 का ऑप्शन डी। ठीक है, और लगभग तीसों प्रश्न का यहाँ उत्तर माला दिया गया है, आप वहाँ से क्वेश्चन को मिला सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching दोस्तों।